आप सभी को मेरा नमस्कार आज मैं आप सभी के समक्ष शरत पुर्णिमा का महत्व कथा तथा पूजाविधी बताने जा रही हूँ आश्विन मास की शुकल पक्ष की पुर्णिमा को शरत पुर्णिमा कहा जाता है शरत पूर्णिमा को कोमुदी पूर्णिमा, कोजागरी पूर्णिमा, रास पूर्णिमा तथा कुमार पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है शरत पूर्णिमा के दिन पांच देवताओं की पूजा की जाती है जिसमें धन की देवी लक्षमी, चंद्रदेव, कुबेर, भगवान शिव और शिरिक्रिष्न भगवान शामिल है वर्ष भर में आने वाली सभी पूर्णिमा में शरत पूर्णिमा की रात को चंद्रमा सबसे अधिक चमकीला और देखने में आकर्शक लगता है क्योंकि शरत पूर्णिमा के दिन चंद्रमा सोला कलाओं से सुसजित होता है और पृत्वी के सबसे ज़्यादा निकट भी होता है जब शरत पूर्णिमा की रात में चंद्रमा अपनी सोला कलाओं से परिपूरन होकर धर्ती पर अपनी किर्णे भी खेरता है तथा अम्रित की वर्षा करता है उस समय लक्षमी जी की पूजा अत्यंत फल्दाई मानी गई है आयुर्वेद के अनुसार इस दिन चंद्रमा ना केवल सोला कलाओं के साथ चमकता है बलकि इसकी किर्णों में कुछ ऐसे गुण विद्यमान होते हैं जो शरीर को पोशकता परदान करते हैं इसलिए शरदपूर्णिमा का लाब उठाने के लिए चावल की खीर बना कर चांदनी रात में खुले आसमान के नीचे छोड़ दी जाती है चांदनी रात में रखने के बाद सुभा में इस खीर का सेवन किया जाता है इसके अलावा अगर आप आँखों की समस्या से परेशान हैं तो शरदपूर्णिमा की रात को चंद्रमा को खुली आँखों से देखना चाहिए आयुर्वेद के अनुसार शरदपूर्णिमा की रात को चंद्रदर्शन करने से आखों के रोक खतम हो जाते हैं और साथ ही आखों की रोशनी भी बढ़ती है इसी लिए शरदपूर्णिमा की रात को चंद्रदेव की पूजा की जाती है शरदपूर्णिमा के दिन कुबेर की पूजा भी की जाती है क्योंकि यह धन के देवता हैं शरदपूर्णिमा पर भगवान शिव की उपासना का भी विधान है मान्यता है कि इस पूर्णिमा पर भगवान शिव को खीर का भोग लगाने से शिव शंकर भगवान प्रसन हो जाते हैं शरद पूर्णिमा की रात को भगवान शिरी कृष्ण की पूजा करने के पीछे धार्मिक मान्यता है कि इस दिन शिरिकृष्ण भगवान ने राधारानी तथा गोपियों के साथ रास रचाया था शास्त्रों के अनुसार शरत पूर्णिमा का वरत रखने से हर प्रकार की मनोकामना पूरण हो जाती है विवाहित महिलाएं संतान प्राप्ती की कामना हेतु यह वरत रखती हैं जो लोग पुर्णिमा का वरत शुरू करना चाहते हैं उन्हें शरत पुर्णिमा के दिन से ही वरत का संकल्प लेना चाहिए उडीसा में शरद पूर्णिमा को कुमार पूर्णिमा के नाम से मनाया जाता है महादेव और देवी पार्वती के पुत्र कार्तिके का जनम इसी पूर्णिमा को हुआ था कुवारी लड़कियां, श्वेत वरण, आकरशक, सुन्दर कार्तिके की पूजा उनके जैसा पती पाने के लिए करती हैं शरत पूर्णिमा को कोजागरी पूर्णिमा इसलिए कहते हैं क्योंकि इस रात धन की देवी लक्षमी जी अपने वाहन पर सवार होकर घूमती हैं और यह देखती हैं कि कौन-कौन जग रहा है और जो जग रहा होता है उस पर मा लक्षमी अपनी कृपा बरसाती हैं आईए शुरू करते हैं शरत पूर्णिमा की कथा प्राचीन समय में एक नगर में एक साहुकार रहता था उसकी दो बेटियां थी दोनों बेटियां पूर्णिमा का व्रत रखती थी बड़ी बेटी हमेशा पूरी निष्ठा के साथ पूर्णिमा के व्रत का पालन करती थी प्रन्तु छोटी बेटी व्रत को पूरा ही नहीं करती थी वह हमेशा आधा अधूरा ही वरत करती थी कुछ समय बाद दोनों बेटियों की शादी हो गई विवह के बाद साहुकार की बड़ी बेटी ने एक पुत्र को जनम दिया वहीं दूसरी ओर छोटी बेटी जो वरत को ठीक प्रकार से कर ही नहीं पाती थी उसकी संतान होने से पहले ही मर जाती थी इस बात को लेकर वह बहुत परेशान रहने लगी यह सब देखकर साहुकार ने विद्वान पंडितों से इसका कारण जानना चाहा पंडितों ने बताया कि तुम्हारी पुत्री पुर्णिमा का वरत आधा अधूरा करती थी जिस कारण उसकी संतान पैदा होते ही मर जाती है यदि वह पूर्णिमा के वरत को पूरे विधी विधान से करे तो उसकी संतान जीवित रह सकती है यह सब जानने के बाद साहुकार की छोटी बेटी ने पूरे विधी विधान से शरत पूर्णिमा का वरत किया इस बार साहुकार की छोटी बेटी के घर एक पुत्र का जनम हुआ और वह कुछ समय तक जीवित भी रहा परंतु कुछ दिन बाद उसका पुत्र मर गया और उसने अपने मरे हुए बेटे को लकडी के पीढे पर लिटा कर उस पर कपड़ा ढख दिया और वह अपनी बड़ी बेहन को बुला कर ले आई और अपनी बेहन को उसी पीढे पर बैठने के लिए कहा जैसे ही उसकी बड़ी बेहन उस पीढे पर बैठने लगी उसकी साड़ी बच्चे को छू गई और उसकी बड़ी बेहन की साड़ी के छूते ही उसका बच्चा रोने यह देखकर बड़ी बहन को अश्चरे हुआ और उसने अपनी छोटी बहन से कहा तुम अपनी संतान के मरने का दोश मेरे उपर लगाना चाहती हो इस पर छोटी बहन ने कहा यह तो पहले से ही मरा हुआ था परन्तु आपके छूने से यह जीवित हो गया है इस प्रकार उन दोनों बहनों की श्रधा शरत पूर्णिमा के वरत की और और भी अधिक हो गई और दोनों बहने पूरे विधी विधान से शरत पूर्णिमा का वरत करने लगी हे प्रभु जैसे आपने साहुकार की दोनों बेटियों पर कृपा की और उन्हें संतान प्रदान की उसी प्रकार सभी वरत धारियों की मनोकामनाई पूरण करना कथा समाप्त कहानी सुनने वालों का भी भला और सुनाने वालों का भी भला आईए अब जानते हैं शरद पूर्णिमा की पूजा विधी शरद पूर्णिमा के दिन श्रधा पूर्वक वरत करना चाहिए पूर्णिमा के दिन सुभा उठकर स्नान आदी से निवृत्त होकर तांबे या मिट्टी के कलश की स्थापना करनी चाहिए कलश की स्थापना के बाद उसे लाल कपडे से ढक दें उसके बाद मालक्ष्मी जी की प्रतीमा को स्थापित करें अपने सामर्थे के अनुसार कलश में पैसे डालें शाम को चंदरोधय के समय अपनी क्षमता के अनुसार दिये जलाएं यदि दियों की संख्या 108 हो तो बहुत ही बहतर है शरत पुर्णिमा की पूजा में प्रसाद के लिए चावल और दूद की खीर बनानी चाहिए और लक्षमी जी को खीर का भोग लगाएं पूजन के बाद सबसे पहले किसी ब्राम्भन या जरूरत मंद को अथवा घर के बड़े सदस्य को प्रसाद के तोर पर खीर खिलाएं शरत पुर्णिमा पर रात में जागने का विधान है इसलिए रात में जागरन कर भजन कीरतन करना चाहिए इससे मालक्षमी प्रसन होती है रात्री जागरन के बाद सुभह सूरज उगने पर कलश और प्रतिमा का विसरजन करना चाहिए शरत पुर्णिमा की रात को मालक्षमी जी की पूजा करते हुए इस मंत्र का जाप करें ओम हरीम शिरी कमले कम लाले प्रसीद प्रसीद महालक्षमे नमहा कुबेर जी की पूजा करते हुए इस मंत्र का जाप करना चाहिए ओम यक्षाए कुबेराए वैश्रवनाए धन्धान्यादी पतये धन्धान्य समरिधी में देही दापय स्वाहा शरद पूर्णिमा की रात को सोभाग्य प्राप्त करने के लिए इस मंत्र का जाप करना चाहिए पुत्र पोत्रम धनम धान्यम हस्त यश्वादी ग्वेर्थम प्रजानाम भवसी माता आयुश्मंतम करो तुमे शरद पूर्णिमा पर भगवान शिव की पूजा करते हुए शिवलिंग को जल से स्नान कराने के बाद सफेज चंदन, अक्षत, बिल्वपत्र, फूल तथा मिठाई का भोग लगाकर इस मंत्र से पूजा करनी चाहिए यह शिव मंत्र, मृत्यू, भय, गरीबी, वैहानी से रक्षा करने वाला भी है पंच वक्त्र कराग्रे, स्वेरदश भिष्चयव धारियन, अभियम प्रसादम, शक्तिम शूलम, खटवांग मीश्वर, दक्षय करेरवाम कैशच, भुजंग चाक्ष सुत्रकम, डमरूकम, नीलोतपलम, बीजपूरक मुक्तमम शरदपूर्णिमा की रात को गोपी कृष्ण मंत्र का पाठ करने का भी महत्व है, आईए जानते हैं गोपी कृष्ण मंत्र ओम श्री हरीम क्लीम श्री कृष्णाय गोविंदाय गोपी जनवल भाय श्रीम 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 शरत पूर्णिमा की रात को चंद्रदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए इस मंत्र का जाप करना चाहिए। शाम आठ बच कर पंद्रा मिनट पर समाप्त हो जाएगी। इसलिए जो व्यक्ति चंद्रदेव की पूजा करना चाहते हैं और पूर्णिमा रात्री का जागरन करना चाहते हैं वह सब 30 अक्तूबर को होगा। और यदि कोई सत्य नारायन भगवान की कथा अथ्वा सत्य नारायन भगवान का वरत करना चाहता है तो वह वरत 31 अक्तूबर को रखा जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का हार्दिक धन्यवाद। जै श्री कृष्णा जै माता दी। झाल झाल झाल